आपने शायद कभी ये सोचा होगा कि बहुत सारे लोग हैं जो direct selling इंडस्ट्री में बड़ी सक्सेस अचीव नहीं कर पाते हैं, राइट? और उसमें से बहुत सारे लोग होते हैं जो उसका कारण आइडेंटिफाई नहीं कर पाते हैं। तो वैसे तो बहुत सारे कारण हैं, लेकिन एक और मेजर कारण मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। मान के चलिए कि वो दो कामों में जो है वो सक्षम नहीं होते हैं। नंबर वन is recruitment, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अपने साथ में कनेक्ट करना, ठीक है? और वो सिंपल प्रोसेस को फॉलो करने की जगह बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड एंड बड़ी प्रोसेस को फॉलो करना शुरू कर देते हैं रिक्रूटमेंट के लिए। जैसे एटमी में रिक्रूटमेंट का बड़ा सिंपल सा प्रोसेस है कि आप सिर्फ प्रोडक्ट्स को लोगों के घरों तक पहुंचा दो और उनकी जो भी एक्स वाई जेड समस्या है उससे रिलेटेड प्रोडक्ट जो है हमारा होना चाहिए। वो प्रोडक्ट उनको रिजल्ट देगा, उसके बाद में रिपर्चेजिंग होगी, फिर जब सही मौका रहेगा आप उसको बिजनेस अपॉर्चुनिटी जो है वो पिच कर सकते हो, राइट? लेकिन बहुत सारे लोग इसके अपोजिट कुछ और डायरेक्शन में काम करना शुरू कर देते हैं। वो लेट से कि प्लान पिच करते हैं, ठीक है? अगर कंपनसेशन प्लान की मैं बात कर रहा हूँ, तो अगर आप कंपनसेशन प्लान पिच करोगे तो जो रिक्रूटमेंट का रेशियो है वो तो शायद आपका बढ़ जाएगा, लेकिन रिटेनिंग का रेशियो जो है वो कम हो पाएगा, ठीक है? मतलब आप उसको रिटेन नहीं कर पाओगे क्योंकि उसने प्रोडक्ट यूज नहीं किया है। वो टेम्पररी एक मोटिवेशन के तौर पे काम करेगा। जब वो देखेगा कि प्लान में इंपीरियल तक जाते हैं, ये है वो है, तो वो थ्योरेटिक जो है वो उसका पूरा माइंडसेट बना होगा, ठीक है? वो थ्योरी को फॉलो कर रहा होगा, वो सिर्फ फिगर्स को फॉलो कर रहा होगा, पैसे वालों को, वो रियल में उसने प्रोडक्ट यूजर अब तक नहीं बना होगा। तो ये एक मेजर कारण होता है। दूसरा सबसे बड़ा मेजर कारण क्या होता है कि जो लोग मान लीजिए कि एटमी में काम कर रहे हैं या direct selling इंडस्ट्री में काम करते हैं, वो उनमें से 95% लोग या मैं बोलूँगा 98% लोग ऐसे बैकग्राउंड से आते हैं जिन्होंने इसके पहले, मतलब इस इंडस्ट्री के पहले कभी उन्होंने टीम मैनेज नहीं किया। तो पहले मैंने कारण बताया उन्होंने रिक्रूट नहीं किया। दूसरा कारण है कि उन्होंने कभी टीम मैनेज नहीं किया। तो मान के चलिए उनकी चार की टीम है, ठीक है, और इसके पहले वो जॉब करते थे जहाँ पे वो पच्चीस तीस हज़ार रुपये का सैलरी बनाते थे, या मान लीजिए कि कोई दूसरा और काम करते थे, कोई ट्रेडिशनल बिजनेस करते थे जहाँ पे वो बीस पच्चीस हज़ार रुपये महीने के आसपास का जो है इनकम करते थे। अब जब जॉब करते थे तब भी वो अकेले काम करते थे वहाँ पे, और जब ट्रेडिशनल बिजनेस करते थे वहाँ पे भी अकेले काम करते थे। दोनों कैटेगरी में, या फ्रीलांसर थे तब भी अकेले काम करते थे। तीनों कैटेगरी में दिक्कत क्या बन जाती है कि उन्हें ये नहीं पता है लोगों के साथ में कैसे काम करना है, राइट? मतलब टीम वर्क कैसे करना है उनको नहीं आता है, ठीक है? क्योंकि अगर वो उन्हें आया होता तो शायद से वो उस ट्रेडिशनल बिजनेस में थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा जो है इनकम बना दिए होते, या जिस जॉब में रहते उसमें वो प्रमोशन ले चुके होते, राइट? और यही मेजर कारण होता है कि जब टीम होती है कुछ लोगों के पास में, तो वो टीम को एक डायरेक्शन नहीं दे पाते हैं, टीम को प्रॉपर टास्क जो है वो असाइन नहीं कर पाते हैं, समझा नहीं पाते हैं, उनकी स्ट्रेंथ को आइडेंटिफाई नहीं कर पाते हैं कि किसकी स्ट्रेंथ पे, किस टीम मेंबर्स की स्ट्रेंथ पे क्या काम जो है वो करना चाहिए। और इसके कारण से सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये होती है कि वो टीम को फिर मल्टीप्लिकेशन पे नहीं लेके जा पाते, राइट? ये सबसे बड़ा ड्रॉबैक है और इसलिए यहाँ पे मैक्सिमम लोग जो इंडस्ट्री में काम करते हैं वो लोग सिर्फ और सिर्फ वन मैन आर्मी बन के ही काम करते रह जाते हैं और ये इंडस्ट्री वन मैन आर्मी बनने की नहीं है। एक लिमिट तक, लगभग लगभग तीन से चार साल तक मेरे ख्याल से आप वन मैन आर्मी के तौर पे काम करो, it is fine, लेकिन उसके बाद में आपका ये काम जो है वो मल्टीप्लिकेशन पे जल्द से जल्द आ जाना चाहिए, ठीक है। मल्टीप्लिकेशन पे आने का मतलब इसको आइडेंटिफाई कैसे करेंगे कि ये जो है वन मैन आर्मी के तरीके से हो रहा है या मल्टीप्लिकेशन जो है काम में हो रहा है कि नहीं। सिंपल सा प्रोसेस है। अगर मान लीजिए कि आपने अपना काम कुछ सर्टेन टाइम के लिए स्टॉप किया है, एक हफ्ते के लिए, पाँच दिन के लिए, दो दिन के लिए या दस पंद्रह दिन के लिए स्टॉप किया है, तो क्या आपके बिना काम किए भी आपकी टीम से कुछ काम हो रहा है? और काम होने का सीधा मतलब होता है खाली कोई एक्टिविटीज़ होना नहीं, काम होने का मतलब होता है आपका इनकम लगातार हो, टीम का इनकम लगातार हो। क्या ये बिना आपके एफर्ट के, बिना आपके इन्वॉल्वमेंट के हो रहा है? अगर ये हो रहा है it means आपने उसको जो है कंपाउंडिंग लेवल पे लेके चले गए हो या टीम को मल्टीप्लिकेशन लेवल पे चले गए हो। और अगर नहीं हो रहा है it means आप अभी भी वन मैन आर्मी बन के उसको ऑपरेट कर रहे हो, जो कि लंबा बहुत ज़्यादा नहीं जाएगा, ठीक है। तो ये दो तीन मिस्टेक को अगर हम लोग सही समय पे करेक्ट कर लें, और इसका टेक्निक क्या होता है, इसका टेक्निक बहुत सिंपल सा होता है कि जब कोई व्यक्ति जॉब से आया होता है, ठीक है, तो उसने कभी बिजनेस नहीं किया है, ठीक है, तो उसने कुछ चीज़ों को अपनी अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से बिजनेस समझ, वो समझ लेता है कि यार ये ही बिजनेस है करके, राइट। वो बिजनेस की बहुत ज़्यादा गहराई को नहीं समझता है, ठीक है। अगर आप इसके बेसिक फंडामेंटल रूल समझ लेंगे direct selling इंडस्ट्री के या एटमी के ऑपरेट करने के, और गंभीरता से उनको फॉलो करना शुरू करेंगे, तब आप कोई मिस्टेक नहीं करेंगे। तब आप किसी भी बैकग्राउंड से आए हुए हों, आपकी सफलता के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसलिए हम लोग बोलते हैं कि सिस्टम को फॉलो करो, इसलिए बोलते हैं प्रोसेस को फॉलो करो, इसलिए बोलते हैं कि कंपनी या फिर जो आपकी टीम ने एक जो सिस्टम बनाया है वो भी प्रूवन सिस्टम बनाया है। प्रूवन का मतलब है उसका कोई ट्रैक रिकॉर्ड होना चाहिए कि उसमें किसी एक व्यक्ति ने या कुछ लोगों ने जो है वो सक्सेस अचीव की है। उस पैटर्न को अगर आप फॉलो करोगे तो लगातार सक्सेसफुल रहोगे, राइट। तो ये दो तीन चीज़ों को आप अपने दिमाग में बिठा के रखिए, इन मिस्टेक्स को रिपीट मत कीजिए, ठीक है। और इस इंडस्ट्री के लिए जो रिक्वायरमेंट चीज़ें हैं वो कीजिए। अक्सर हार्डवर्क बहुत ज़्यादा करने का मतलब ये नहीं होता है कि आप जो है इंडस्ट्री में सही डायरेक्शन में काम कर रहे हो या आ, सही तरीके से काम कर रहे हो, ठीक है। आप हार्डवर्क तो कर रहे हो लेकिन हो सकता है वो गलत डायरेक्शन में जा रही होगी, ठीक है। तो उसको अगर आप आइडेंटिफाई कर लोगे और इन मिस्टेक्स को आइडेंटिफाई कर लोगे तो आप बहुत कम टाइम पे जो है वो ग्रो करना शुरू कर दोगे, राइट। तो ये कुछ चीज़ें हैं, इनको फॉलो कीजिएगा, आपका बिजनेस देखिएगा बहुत कम टाइम पे जो है वो रॉकेट की स्पीड से बढ़ना शुरू हो जाएगा, right. So thank you so much all and wish you all the best. Thank you so much.